सो हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ के लिटरेचर के चैप्टर वन को, जो है two gentlemen of Verona. इस कहानी के राइटर है एजे क्रोनिन, जो कि एक डॉक्टर थे, लेकिन बाद में जब वो एक नॉवेल लिखते हैं और उनका नॉवेल फेमस हो जाता है तो वो अपना डॉक्टरी का पेशा छोड़ करके नॉवेल लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ इस कहानी के अंदर वो दो जवान लड़कों के बारे में बताए हैं जिनका जीवन मुश्किलों से भरा हुआ था। उनकी बहन ट्यूबरक्लोसिस से जूझ रही थी, तो उसके इलाज के लिए उन्हें पैसा इकट्ठा करना था। तो यहाँ पर इस कहानी में वो उन बच्चों के सेक्रीफाइस, सिंसियरिटी और डिवोशन है, निष्ठा को बताते हैं कि कैसे उतनी छोटी उम्र के होकर के भी वो मेहनत कितना ज़्यादा कर रहे थे। और इन्हें देख करके राइटर को लगता है कि ये ह्यूमैनिटी के लिए एक नया होप लेकर के आते हैं। तो आइए देखते हैं कि इस चैप्टर में वो क्या बताए हैं। राइटर अपने कार में अल्प्स के फुटहिल से होते हुए, अल्प्स वहाँ का माउंटेन रेंज है यानी पहाड़ी इलाका है, जहाँ पे वो फुटहिल यानी उसके तलहटी पे थे और वहाँ से होते हुए वो जा रहे थे वेरोना। वेरोना एक सिटी है इटली में। तो जब उस वेरोना पहुँचने वाले होते हैं तो उसके आउटस्कर्ट यानी अभी वेरोना से थोड़ा सा पहले थे, तभी दो छोटे बच्चे उनको रोकते हैं और वो लोग बेच रहे थे स्ट्रॉबेरीज। तभी इनका जो ड्राइवर था लुगी, वो इन्हें वार्न करता है कि इनसे मत खरीदिए। इनका ड्राइवर बहुत ही कॉशियस था, तो बोलता है कि सर आपको ये जो फ्रूट बेच रहे हैं इनसे अच्छे फ्रूट वेरोना में मिल जाएंगे। ड्राइवर अपने सोल्जर्स को श्रग्ड यानी हल्का सा उठाता है, मानो वो राइटर को अपना डिसअप्रूवल दे रहा हो कि आप इन सैपी अपीयरेंस यानी गंदे दिखने वाले बच्चों से फ्रूट मत लीजिए। एक बच्चे ने उसे पहना था वॉन फटे हुए जर्सी और एक खाकी का पैंट जो कि कट ऑफ यानी काटा हुआ गया था छोटा करने के लिए। वही दूसरे बच्चे ने एक आर्मी ट्यूनिक, ट्यूनिक आ जाता है लूज कपड़ा को जिसका स्लीव नहीं होता, यानी जैसे पहले आर्मी वाले पहनते थे एक लूज कपड़ा, वैसा कपड़ा जिसे उसने फोल्ड करके अपने स्किनी फ्रेम यानी स्किनी बॉडी पर पहना हुआ था। ये दोनों उन छोटे बच्चों की तरफ देखते रह जाते हैं। दोनों छोटे बच्चे की स्किन ब्राउन थे, टेंगल यानी उलझे हुए बाल थे और डार्क अर्नेस्ट आई यानी आंखों में एक ईमानदारी दिख रही थी। इन सब चीज़ों को देखने के बाद राइटर और ड्राइवर दोनों ही उन बच्चों से स्ट्रेंजली अट्रैक्टेड हो जाते हैं। तभी इन राइटर का जो कंपेनियन है, अब कंपेनियन यहाँ पे शायद अपने ड्राइवर को बोल रहे हैं क्योंकि उनके साथ कोई और व्यक्ति है या नहीं है उसका मेंशन नहीं किया गया है, तो मान के चलते हुए ये अपने ड्राइवर को बोल रहे हैं। तो उनका जो ड्राइवर है, उनका कंपेनियन यानी उनका साथी, वो जा कर के पूछता है उन बच्चों से, कुछ बातें करता है, तो उसे ये पता चलता है कि दोनों ही भाई हैं। निकोला बड़ा वाला है और उसका उम्र तेरह साल है, जैकोपो छोटा भाई है जो कि लगभग बारह साल के उम्र का है, और वही छोटा भाई इनके कार के डोर हैंडल के पास आया हुआ था। इन दोनों ने जो सबसे बड़ा बास्केट था बच्चों के पास वो खरीदा और फिर लोग टाउन की तरफ चल दिए। राइटर कहते हैं कि जब अगली सुबह वो लोग होटल से बाहर निकल रहे थे तो अपने उन दोस्तों को, यहाँ पे दोस्तों उन दोनों छोटे बच्चों को ये कह रहे हैं कि उन्हें देखते हैं जो कि एक पब्लिक स्क्वायर जो कि एक चौक है, वहाँ पे फाउंटेन है, उस फाउंटेन के नीचे बैठ करके वो लोग शूज एंड बॉक्सेस यानी जूता पॉलिश कर रहे होते हैं और डूइंग ए ब्रिस्क बिजनेस यानी तेजी में एनर्जेटिक वे में अपना काम कर रहे होते हैं। ये दोनों बच्चों को कुछ वक्त तक देखते हैं और जैसे ही ट्रेड स्लैकंड यानी जब बच्चों के पास कोई ग्राहक नहीं रहता है फिर तब ये लोग वहाँ चले जाते हैं। बच्चे इन्हें फ्रेंडली फेस बना करके ग्रीट करते हैं।
तभी राइटर पूछते हैं कि मुझे तो लगा था कि तुम लोग सिर्फ फ्रूट्स बेचते हो अपने लिविंग के लिए। निकोला जो कि बड़ा भाई था वो कहता है कि हम सारे काम करते हैं सर। फिर वो एक आशे से देख रहा होता है राइटर की तरफ और कहता है कि हम लोग जो भी विजिटर्स यहाँ पे आते हैं उन्हें भी अक्सर घुमाया करते हैं टाउन में, जैसे कि जूलियट टॉम्ब। जूलियट टॉम्ब यानी आप लोग रोमियो और जूलियट के बारे में सुने होंगे, जहाँ पे जूलियट मरी थी उन्हें जहाँ पे दफनाया गया था उस जगह को बोलते हैं कि वहाँ पर उन्हें ले जाते हैं और भी बहुत सारे अलग अलग प्लेस पे। तभी राइटर स्माइल करते हुए बोलते हैं कि अच्छा ठीक है, ले चलो हमें भी। जब ये लोग बच्चों के साथ राउंड लगा रहे होते हैं यानी टाउन में यहाँ वहाँ घूम रहे होते हैं, तभी राइटर का इंटरेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, वो प्रोवोक हो जाता है, क्योंकि उन्हें दिखता है रिमार्केबल डिमेनियर। डिमेनियर का अर्थ हुआ कि वो देखते हैं कि बच्चों के बिहेवियर को, उनके अपीयरेंस को। जैसे बोलते हैं वो कि बच्चे भले बहुत ही चाइल्डिश थे, हाँ क्योंकि वो बच्चे हैं तो रहेंगे ही, वो बहुत ही आर्टलेस्ट यानी सीधे साधे भी थे। वही जैसे जैकोपो था वो बहुत ही स्क्वेरल की तरह फुर्तीला था, लाइवली था। निकोला जो कि उसका स्माइल बहुत ही स्थिर था और इंगेज यानी अट्रैक्टिव था। बट फिर भी दोनों में ये जो बचपना दिख रहा था, वही दूसरी तरफ जो बॉयज़ फेस है इनका, यूथ है इनके जो दिखा रहा है, जो इनके जवानी को शो कर रहा है, उसमें एक सीरियसनेस थी जो कि उनके उम्र से काफ़ी बड़ी थी। यानी बच्चे थे तो बचपना उनमें था, लेकिन उनमें एक सीरियसनेस भी था काम को लेकर के। एक वीक तक राइटर वहाँ पर रहें तो वो पूरा बच्चों को देखते हैं कि वो क्या-क्या काम करते हैं। जब भी वो यहाँ वहाँ निकलते तो वो बच्चे उनको दिख ही जाते थे, हर बार कोई ना कोई काम करते हुए। यहाँ तक वो बच्चे इनके लिए बहुत ही यूज़फुल हुए। जैसे कि इन्हें कभी अगर अमेरिकन सिगरेट चाहिए था तो बच्चे ला कर दे देते। अगर कोई इस ओपेरा में सीट, ओपेरा यानी जहाँ पे सिंगर्स होते हैं, जहाँ पे इंस्ट्रूमेंट वगैरह बजाते हैं, तो वहाँ पे सीट्स चाहिए था तो बच्चे वो काम कर देते। इन्हें अगर अच्छी रेस्टोरेंट का मतलब ढूंढना था तो ये भी बच्चे बता देते कहाँ है। यानी निकोला और जैकोपो दोनों ही इतने रिलायबल थे कि आपका जितना भी नीड है वो सब वो सेटिस्फाई कर देते, सब वो बता देते कि हाँ यहाँ पे ये काम हो जाएगा। बट क्या चीज़ इन्हें जो सबसे ज़्यादा इनके दिमाग को हिट की, इन्हें लगा, वो था कि उन बच्चों का काम करने का विलिंगनेस, यानी वो जो इच्छुक थे सारे काम करने के लिए, वो इतने सारे जो काम करते थे इस चीज़ को लेकर के, क्योंकि गर्मी का मौसम था और एकदम तेज़ धूप था, बट स्टिल वो बच्चे उस धूप में जूते पॉलिश क्या करते थे, न्यूज़पेपर बेचा क्या करते थे, टूरिस्ट को यहाँ वहाँ घुमाना और रन एरेंड्स, एरेंड्स यानी लोगों के लिए कुछ छोटे मोटे काम करना, कि वो बोला कि जाओ वहाँ से ये ला दो, उसके लिए कुछ पैसे दे दिए। राइटर आगे बताते हैं कि एक रात जब वो लोग जा रहे थे तभी एक डेजर्टेड यानी सुनसान स्क्वायर चौक पर देखते हैं उन बच्चों को। मौसम बहुत ही विंडी था और बच्चे दोनों ही पेवमेंट यानी फुटपाथ पर बैठे हुए थे एक लाइट के नीचे। निकोला सीधा बैठा था और वो बहुत ही टायर्ड, थका हुआ लग रहा था। उसके हाथ में कुछ न्यूज़पेपर थे जो कि बिके हुए नहीं थे। जैकोपो वो अपना सिर अपने बड़े भाई के कंधे पर रख करके सो रहा था और ये लगभग आधी रात हो गई थी। तभी राइटर पूछते हैं कि निकोला इतनी लेट तुम बाहर क्यों हो? तभी वो कहता है कि हम लोग वेट कर रहे हैं लास्ट बस जो कि पदुआ से यहाँ आ रही है, हम लोग को अपने सारे न्यूज़पेपर उसी में, उस बस के जो भी जो पैसेंजर्स आ रहे हैं उनको बेच देना है।
तभी राइटर बोलते हैं कि क्या तुम्हें कड़ी मेहनत करनी होगी, मतलब किस वजह से ये कर रहे हो इतना मेहनत। इस पर निकोला जवाब देता है कि हम लोग कंप्लेन नहीं कर रहे हैं सर, मतलब बच्चे उतना मेहनत कर रहे थे फिर भी बोलते हैं कि नहीं हम लोग को कोई शिकायत नहीं है। अब अगली सुबह राइटर पहुंचते हैं उस फाउंटेन के पास जहाँ पर बच्चे जूता पॉलिश किया करते थे। तो वो निकोला से पूछते हैं कि निकोला, जिस तरह से तुम और जैकोपो वर्क करते हो, तुम लोग तो बहुत अच्छा कमा लेते होगे, लेकिन मैंने तुम्हें देखा है कि तुम लोग ना कपड़े पे कुछ खर्च करते हो, तुम लोग खाते बहुत कम हो, तुम लोग को जब भी मैं खाते हुए देखा तो तुम लोग वो ब्लैक ब्रेड खाते हो और फिक्स यानी अंजीर खाते हो, तो आखिर तुम लोग इस पैसे का करते क्या हो? उस समय जो निकोला था, जो कि पूरा सन बर्न था उसका बॉडी पे, उसका बॉडी पेल यानी कि पीला पड़ गया था और वो नीचे धरती की तरफ देख रहा होता है। तभी राइटर बोलते हैं कि मुझे लगता है तुम लोग अमेरिका इमिग्रेट यानी परमानेंटली सेटल होने के लिए लग रहा है इतने पैसे बचा रहे हो। तभी निकोला राइटर के थोड़े साइड में देखता हुआ एफर्ट करता है बोलने का और कहता है कि हम लोग मतलब बहुत पसंद करेंगे कि हम लोग यूनाइटेड स्टेट्स जाएं, बट अभी वर्तमान में हमारे कुछ अदर प्लान्स हैं। राइटर पूछते हैं कैसे प्लान्स, तो वो थोड़ा हंसता है, लेकिन हंसते हुए लग रहा था कि वो बहुत अनकंफर्टेबल था। वो बोलता है कि सर जस्ट प्लान्स हैं, और उसका आवाज़ बहुत धीमा रहता है। राइटर फिर कहते हैं कि ठीक है, बट वैसे हम लोग मंडे को लीव करने वाले थे, तो अगर कोई ऐसा काम हो जो मैं तुम्हारे लिए कर सकूँ जाने से पहले तो बताओ। तभी निकोला अपने सिर को हिलाता है यानी मना करता है। उसी वक्त जैकोपो एकदम तेजी में बर्स्ट आउट है, तेजी से बोलता है कि हम लोग हर संडे को यहाँ से कंट्री, कंट्री ये बता रहा होता है कंट्री साइड यानी गांव के इलाका को, कि हम लोग परलेटा की तरफ जाते हैं जो कि यहाँ से 30 किलोमीटर दूर है। हम लोग ऐसा तो हमेशा बाइसिकल हायर करते हैं, बट अगले दिन अगर आप इतने मतलब दयालु हैं, काइंड हैं, तो आप हमें अपने कार में वहाँ पर ले जा सकते हैं। तभी राइटर बोलते हैं कि अरे मैंने तो लुगी को बोल दिया है कि संडे को तुम्हारा डे ऑफ है, बट हाँ चलो मैं तुम्हें खुद ही वहाँ पर ड्राइव करके ले जाऊँगा। राइटर के कहने के बाद वहाँ पर कुछ देर के लिए शांति यानी पॉज हो गया। उस समय निकोला अपने छोटे भाई को देख रहा था वैक्सेशन में यानी चिढ़ता हुआ, और फिर वो बोलता है कि सर हम लोग आपको परेशान नहीं कर सकते हैं। तभी राइटर बोलते हैं कि यार इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तभी उस समय निकोला अपने लिप्स को बिट करता है, यानी मानो वो बहुत चिढ़ गया था, और पुट आउट यानी चिढ़े हुए टोन में बोलता है कि ठीक है। अब अगले दिन दोपहर में राइटर अपने कार में बैठाते हैं दोनों बच्चों को और ले जाते हैं उनके उस छोटे विलेज की तरफ जो कि हिल साइड के थोड़े ऊपर था, नहीं आप बोल सकते हो पर्वत के थोड़े इलाके में था। वहाँ पर राइटर सोच रहे होते हैं कि ये लोग जहाँ पर जाएंगे वो जगह बहुत ही हम्बल ड्वेलिंग यानी लोली होगा, जैसे नहीं होते कि छोटे मोटे घर वगैरह हुए। बट जिस तरह से जैकोपो बताता है, डायरेक्ट करता है कि हाँ आप यहाँ चाहिए, यहाँ से मुड़िए, तब ये लोग पहुँच जाते हैं एक लार्ज रेड रूफ्ड विला में, मतलब बड़े से विला में पहुँच जाते हैं
जो कि घिरा हुआ था ऊंचे ऊंचे स्टोन वॉल से।
राइटर बहुत मुश्किल से अपने आईज पर विश्वास कर पाते हैं इससे पहले कि वो रिकवर होने के लिए वो सांस ले ही रहे होते हैं, तभी देखते हैं कि उनके जो दो पैसेंजर्स यानी दोनों छोटे बच्चे कार से कूद गए रहते हैं। और फिर वो कहते हैं कि हमें देर नहीं लगेगा सर, बस मात्र कहीं एक घंटा लगे तो आप जा कर के कैफ़े में जो कि गांव में ही वहाँ पे कोई ड्रिंक वगैरह ले सकते हैं। और फिर वो उस दीवार के कॉर्नर पे जा कर के मानो गायब से हो गए थे।
कुछ मिनट से जब राइटर फॉलो करने की कोशिश करते हैं बच्चों को तो पहुँच जाते हैं एक ग्रिल्ड साइड एंट्रेंस पे, यानी एक साइड एंट्रेंस यानी एक अलग सा दरवाज़ा हो एंट्री करने के लिए घर में। तो वहाँ पर वो ठानते हुए कि नहीं मुझे देखना ही है बच्चों के बारे में, तो वो वहाँ पर बेल बजाते हैं घर का। तभी एक प्लीजेंट लुकिंग सुंदर दिखने वाले एक वुमेन बाहर आती है, जिन्होंने एक स्टील रिम्ड स्पेक्टिकल्स यानी एक स्टील से बना हुआ चश्मा पहना था, इसका स्टील फ्रेम था। वो गेट खोलती है और फिर राइटर उसे देखते हुए ब्लिंक करते हैं, क्योंकि वो औरत पहनी हुई थी वाइट यूनिफॉर्म जो कि एक ट्रेंड नर्स लग रही थी देखने में। फिर राइटर बोलते हैं कि मैंने यहाँ पे दो छोटे बच्चों को लाया था, तो वो बोलती है हाँ हाँ हाँ। उसका मानो फेस पे चमक आ जाता है जब वो बच्चों का ऐसा सुनती है तो। उसने गेट खोला जैसे वो अंदर बुलाना चाह रही हो, फिर बोलते हैं कि हाँ निकोला और जैकोपो। और बोलते हैं कि अच्छा लेकिन रुकिए मैं आपको उनकी तरफ ले चलती हूँ। नर्स राइटर को लेकर जाती है कूल टाइल्ड वेस्टिबुल। वेस्टिबुल यानी एक हॉल, एक लॉबी, यानी एक लॉबी है जो कि बहुत ठंडा है, तो वहाँ से राइटर गुजर रहा होते हैं और वहाँ से वो पहुँच जाते हैं हॉस्पिटल में। अब ये हॉस्पिटल इससे बोलते हैं क्योंकि जो विला था वो हॉस्पिटल बन चुका था, इससे बोलते हैं कि वो हॉस्पिटल फिर पहुँच जाते हैं। वहाँ पर डोर एक लिटिल क्यूबिकल, जैसे मान लो पहले वो विला था तो बड़े-बड़े रूम्स थे, अब उस रूम्स को क्या किया गया कि बीच में दीवार खड़ा करके एक बड़े रूम को तीन छोटे-छोटे रूम में बना दिया गया। तो इसी तरह उसको हम लोग बोलते हैं क्यूबिकल। तो वहाँ पर एक क्यूबिकल यानी एक रूम छोटा सा था, वहाँ पर रुकती है और अपने लिप्स पर फिंगर रखते हुए मानो इन्हें ऐसे बता रही होती है, इन्हें एक इशारा कर रही होती है कि वो खिड़की से देखें।
तो राइटर वहाँ पे जो ग्लास पार्टीशन था उससे अंदर देखते हैं।
राइटर देखते हैं कि दोनों ही लड़के बैठे हुए थे एक लड़की के बगल में जो कि देखने में कुछ 20 साल की लग रही थी। वो प्रोब्ड, प्रोब्ड यानी सहारा लेकर के बैठी थी पिलो से। वो देखने में बहुत ही सुंदर थी और pretty lace jacket, lace jacket यानी वेब लाइट जैकेट होता है, जैसे अभी बहुत ट्रेंडिंग में होगा जो कि जालीदार जैसा लगता है थोड़ा सा, तो वैसा आप जैसे फोटो में देख भी सकते हैं। और वो बच्चों की जो बातें हैं वो सुन रही थी जो कि चैटर था, यानी बच्चे अपने पूरे एक वीक में क्या क्या हुआ सब वो चीज़ बता रहे थे उस लड़की को। उस लड़की की आंखें सॉफ्ट और टेंडर यानी नाजुक थी और कोई भी एक बार में देख करके बता देता कि वो लड़की अपने भाइयों से रिसेंबल कर रही थी, यानी वो भाई बहन है। वहाँ पर टेबल पर रखा हुआ था एक फूलदान जिसमें वाइल्ड फ्लावर्स यानी नॉर्मल जो बाहर मिल जाते हैं वो फ्लावर्स रखे हुए थे और वहीं पर डिश में फ्रूट्स और कुछ बुक्स वहाँ पे बगल में रखे थे। नर्स हल्की आवाज़ में कहती है कि आप अंदर नहीं जाइएगा, लूसिया आपको देख करके बहुत खुश होगी। इसी पर राइटर अपने सिर को हिलाते हैं और वहाँ से मुड़ जाते हैं। वो ऐसा फील करते हैं कि उस हैप्पी फैमिली के बीच में ये इंट्रूड यानी घुसना नहीं चाह रहे थे, बट जैसे ही वो सीढ़ी से होता हुआ नीचे जा रहे होते हैं तभी एकदम से फिर घूम जाते हैं और बैक करते हैं उस नर्स से कि आप जितना भी उन बच्चों के बारे में जानती हो मुझे बताइए। वो नर्स भी इनकी कहानी बताने के लिए बहुत ही उत्सुक थी। वो कहती है कि वो लोग इस दुनिया में काफ़ी अकेले रहे हुए हैं एक्सेप्ट फॉर हिज सिस्टर, यानी उनकी बहन ही है जो उनके साथ रही हुई है। उनके फादर जो कि विडोवर थे, यानी उनकी फादर की जो पत्नी यानी उनकी माँ नहीं थी, वो एक वेल नोन सिंगर थे, लेकिन वो भी जब वॉर स्टार्ट हुआ था तो उसके अर्ली फेज में, मतलब स्टार्टिंग में ही फिर वो मारे गए थे और कुछ ही वक्त बाद एक बॉम्ब ने उनके घर को डिस्ट्रॉय कर दिया, जिससे कि वो तीनों बच्चे स्ट्रीट पर आ गए थे।
उनका पहले तो लाइफ बहुत कंफर्टेबल और कल्चर्ड था, यानी वेल मैनर्ड और सारी चीज़ थे, उनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं थी। बट बाद में ये लोग रोड पर आ गए। लूसिया जो कि खुद ट्रेनिंग कर रही थी एक सिंगर बनने के लिए, वो और वो जो दोनों ही उसके भाई थे वो बहुत ही ज़्यादा सफ़र किए थे नियर स्टारवेशन, यानी उन्हें बहुत पीड़ा हुई थी। एक्सपोजर टू कोल्ड विंटर और ठंडे जो विंटर थे उसमें भी इन्हें बहुत मुश्किल से ऐसे इन्होंने रातें गुजारी। महीनों तक वो लोग जैसे तैसे अपने आप को जिंदा रख पा रहे थे उस शेल्टर में रह के जो अपने हाथों से इन्होंने बनाया हुआ था उन रबल से। रबल करते हुए ऐसे कोई मकान गिरा हो तो उसके जो पत्थर है उसी से वहाँ पर एक छोटा सा शेल्टर उन्होंने बना के वहाँ पर महीनों तक रहे थे। फिर जब वहाँ पर जर्मन्स रूल करना स्टार्ट कर दिए, यानी जो वॉर हुआ था ना, तो इसमें जर्मन का मानो वहाँ पे कब्जा हो गया था, तो वो लोग रूल करना स्टार्ट कर दिए सिटी पर। तो बच्चे जैसे जैसे बड़े हो रहे थे तो वो जर्मन्स को हेट कर रहे थे बहुत ही ज़्यादा। और जब सीक्रेटली रेसिस्टेंट मूवमेंट यानी जर्मन्स के विरुद्ध में आंदोलन स्टार्ट हुआ था, तो उस समय जो पहले लोग थे उस आंदोलन को ज्वाइन करने में, उनमें ये दोनों बच्चे भी थे। वॉर जब ख़त्म हो गया और सब जगह शांति आ गई तो ये बच्चे वापस अपनी बहन के पास आ गए। और जब ये आए वापस तो इन्होंने देखा कि इनकी बहन सफ़र कर रही थी ट्यूबरक्लोसिस ऑफ स्पाइन से। नर्स रुकती है और एक गहरी सांस लेती है और जैसे एक नरेटर बोलता है वैसे वो कहती है कि क्या उन्होंने गिव अप कर दिया? तो मुझे नहीं लगता कि इसका आंसर मुझे देना होगा। वो लोग अपनी बहन को लेकर के मेरे पास आए और मुझे परसी यानी मनाए कि मैं उसे हॉस्पिटल में रख लूँ। बारह महीने से उनकी बहन यहाँ पे पेशेंट बन के है और बहुत अच्छा प्रोग्रेस की है और मुझे लगता है कि ये सारी होप है कि वो एक दिन चल पाएंगी और गाना भी गा पाएंगी। ऑफ कोर्स बहुत सारे डिफ़िकल्टीज आए हुए हैं, फूड बहुत ही कम है और हाँ, हम लोग बिना चार्ज किए तो हर वक्त चला नहीं पाएंगे क्योंकि देखने का खर्च हो गया, फिर दवा वगैरह सबका खर्च लगता है, तो हमें चार्ज करना ही पड़ेगा। बट लूसिया के जो दोनों भाई है ये हर सप्ताह आकर अपना पेमेंट कर जाते हैं। वो बोलते हैं कि मुझे नहीं पता कि वो लोग क्या करते हैं और मैं पूछती भी नहीं हूँ। वर्क वैसे भी वेरोना बहुत ही कम है, इसलिए मुझे लगता है वो जो भी करते हैं वो बहुत अच्छे से करते हैं। इसी पर राइटर बोलते हैं कि यस, मैं एग्री करता हूँ, इससे अच्छा वो नहीं कर सकते थे। अब राइटर बाहर जाकर के वेट करते हैं उन बच्चों का, बच्चे आकर के इनसे मिलते हैं, बच्चे को वो बैठा लेते हैं अपनी कार में और सिटी की तरफ ले जाते हैं। वो बच्चे बगल में ही बैठे थे कार में और कुछ बोल नहीं रहे होते हैं। राइटर भी उस समय शांत रहते हैं, वो भी कुछ नहीं बोलते हैं। राइटर जानते थे कि बच्चे यह प्रीफर करेंगे कि उनका सीक्रेट सीक्रेट ही रहे, इसलिए वो भी कुछ नहीं कहते हैं। लेकिन राइटर यहाँ पे उनके डिवोशन, उनके लगन और निष्ठा से बहुत टच्ड हो गए थे डीपली कि इतनी छोटी उम्र में इतना बड़ा बड़ा ये काम कर रहे हैं। वॉर ने उनके स्पिरिट को, उनके साहस को, उनके जज्बे को नहीं तोड़ा था। उनकी ये जो सेल्फनेस थी यानी निस्वार्थ था कि बिना अपना कोई सोचे वो अपनी बहन के लिए इतना काम किए जा रहे थे, वो ह्यूमैनिटी में, ह्यूमन लाइफ में एक नया नोबेलिटी लाता है। नोबेलिटी उसे कहते हैं कि जिसमें हम लोग लोग को महान या श्रेष्ठता देते हैं कि यार वो नोबल फैमिली से है, यानी बड़े फैमिली से है, वो श्रेष्ठ है। तो ये बोलते हैं कि ये बच्चे भी देख करके लग रहा था कि ह्यूमन सोसाइटी के लिए बहुत बड़ी प्रॉमिस है, यानी जिस तरह का इनका नेचर था, जिस तरीके से इतनी छोटी उम्र में इतना बड़ा काम कर रहे थे, इतना हार्डवर्क कर रहे थे, तो इसे वो बोलते हैं कि ये ह्यूमन सोसाइटी में एक अच्छा इम्पैक्ट डालता है, एक होप बना करके रखता है। तो इस कहानी के स्टार्टिंग में मैंने आपको जिस्ट दे दिया था कि इसमें राइटर क्या बताना चाह रहा है और इस कहानी से आपको पता भी चल गया होगा कि आखिर ये क्या चीज़ है। तो यहाँ पे चैप्टर का नाम जो है ये है two gentlemen of verona. तो यहाँ पे बोला था कि जेंटलमैन का मतलब क्या होता है। तो यही बात है कि इन बच्चों को आप देख के समझ सकते हो जो कि पहले बहुत ही हाई क्लास से थे, बट स्टिल जब इतना बुरा परिस्थिति आया तब भी ये हार नहीं माने और ये काम करते गए। ये बिना कोई बुरा भला सोचे वो अपने काम को करते और अपनी बहन इसकी भी देखभाल कर रहे थे। तो बोल सकते हो इस जज्बे को देखने के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है हमें इस पूरे चैप्टर में कि जो हम लोग सोचते हैं कि हमारे लाइफ में ये चीज़ बहुत ही कठिन है, यहाँ पर ये छोटे जो बच्चे थे उनके लाइफ से अगर आप कंपेयर करेंगे तो I guess आपकी लाइफ बहुत ही उनसे अच्छी है। तो ये कहानी बस हमें यही बताने के लिए थी। आशा कोई वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दे, दोस्तों से शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जाते जाते ये जरूर बता करके जाएँ कि आपको इस चैप्टर में कौन सा पॉइंट, कौन सा लाइन और कौन सा जो आप बोल सकते हो इस चैप्टर का चीज़ वो बहुत अच्छा लगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में।